हाँ नमस्कार साथियों आज हम बी ये पर्थमवर्ष के लिए टोपिक लेकर आए हैं मनु का जो राज्य संबंधी चिंतन है विचार है मनु की रचना है मनुस्मर्ती जो विवादों में भी रही है एक तरहें से प्रंप्रागत भारतिय समाज का एक दंड विधान था या कहें के एक सविधान था मनुस्मर्ती में जीवन के हर छेत्र के बारे में नियम काईदे तैकिये गए हैं और यही वज़े है कि मनु को समासास्तर में भी पढ़ा जाता है धरम सास्तर में भी पढ़ा जाता है अर्थ सास्तर में भी पढ़ा जाता है और राजनीती विध्यान या राजनीती सास्तर में भी मनु को पढ़ा जाता है तो मनु के राजनीतिक छेत्र में बहुत से विचार है सभी को हम एक वीडियो में नहीं बता सकते इसलिए हमने छोटे-छोटे वीडियो बनाए हैं इसको लेकर तो हम आज बात कर रहे हैं राज्यसंबंधी जो उनके विचार है इस्टेट को लेकर राज्यसंबंधी मनु के विचार राज्य को लेकर जो भारत की परंपरागत परंपरा रही है उसी के अनुरूप हैं महाभारत काल में या वैदिक काल में राज्य को एक देविये संस्था के रूप में माना गया है तो उसी रूप में मनु ने भी राज्य को परिभासित किया है एक तो जो प्राजीन भारतिय परंपरा रही है उसमें राजा और राज्य में अंतर नहीं किया गया है यानि कि राजा की उत्पत्ती को ही राज्य की उत्पत्ती मान लिया गया है तो मनु राज्य की उत्पत्ती के देविये सिध्धांत का निरूपन करते है देविये सिध्धांत से अभी प्राय है कि राजा राजपत या राजजी का जो निर्मान है वो इस्वर ने किया है और राजा है वो इस्वर का प्रतिनिधी होता है मनु ये मानते हैं कि जब समाज में अराजकता की स्थिति आ गई लोगों का जो जानमाल है वो खत्रे में रहने लगा और एक मत्स ने आये जिसे कहते हैं कि बड़ी मचली जहां छोटी मचली को खा जाती है तो जब पास्विक इस्तिती आ जाती हैं लोग त्राहिवान करने लगते हैं परेसान होने लगे तो लोगों ने इस्वर से प्रार्थना की तो इस्वर ने पहले तो एक दंड विधान बनाया एक तरह का आपन कह सकते हैं कि समीधान जो दैवी विधान था एक तरह का कि भई किस तरह से राजा का क्या काम होगा लोग क्या काम करेंगे राजा का लोगों के प्रती क्या दाइत्तु होगा जनता का अपने राजा के प्रती क्या करतव्य होंगे उन सब के बारे में बताया गया और कोई अगर इनका उलंगहन करता है तो फिर उसका समाधान कैसे हो इन सब बातों पर चर्चा हुई और फिर राजा का निर्मान किया तो जो राजा का निर्मान किया है उसमें मानते हैं कि कई देवताओं का जो आंस है उसमें सामिल था जैसे सूर्य है, अगनी है, यम है, प्रत्वी है, वायू है ऐसे करके इसने कई चंद्र है यानि कि जो ये जो देवता बता रहे हैं ये किसी ने किसी एक विशिष्ट गुण के प्रतिने दी है जैसे चंद्रमा सीतलता का प्रतिने दी है तो राजा के व्यभार में ये बात होगी इसी तरह सूर्य है, वो तेज का प्रतिने दी है तो इन सब की जो विशिष्ट गुण थे वो राजा में सवाही थे यानि कि राजा में आठ जो देवताओं कांस सामिलत, देवांस था इस तरह से तो इस तरह से राजा का जो निर्मान होता है और फिर राजा है, वो जनता के लिए काम करता है तो फिर अगला जो सवाल बनता है कि राजा के करतव क्या होंगे या राजा के कारिये क्या होंगे तो जो राजा का जो पहला काम है वो कानून विवस्था को बनाना है या कहें कि लोगों की जान माल की सुरक्षा करना है यानि कि जो प्रजास अंरक्षन है वो राजा का प्रात्मिक दाइत्व है उसके बाद जो लोगों के जीवन को कैसे अधिक बहतर बनाया जा सकता है इसके लिए राजा कोशिस करेगा सुईधाएं देगा समाज को इस तरह से संरचित करेगा जिससे की प्रजाका कल्याण अधिक से अधिक हो इसके लिए वो परराश्ट्र सम्मंद भी बनाएगा एक पहतर नयाय प्रणाली भी इस्थापित करेगा कानून की को भी ठीक से लागू करेगा ये सब बातें राजा के जो कर्तव के दाइरे में आती है फिर सवाल ये उठता है क्या मनू का राजा स्वेच्छाचारी है निरंकुस है या सीमीत है देखिए अंतिम रूप से तो निसकर्ष यही रहेगा कि वो निरंकुस है क्योंकि उस पे हम अलागी मनू ये मानता है कि उस पर अंकुस रहेगा वो निरंकुस नहीं हो सकता लेकिन व्यवहार में जब हम अपने विवेक से उन सब का परिक्षन करते हैं मुल्यांकन करते हैं तो हमें लगेगा कि राजा पर जो अंकुस का कोई व्यवहारी कुपाई नहीं है मनू ये मानते हैं कि राजा मन माना नहीं हो सकता या कोई ऐसा काम नहीं कर सकता जो परजा के कल्यान के लिए नहीं हो क्यों नहीं कर सकता है क्योंकि एक तो वो खुद इस्वर का प्रतिनीदी है चोंकि इस्वर नेतिक है तो उसका प्रतिनीदी नेतिक कैसे हो सकता है दूसरा इस्वर है जो राजा है वो देवां से अलग-अलग देवताओं के अंस है तो एक दिव्य पुरुस है वो गलतिया नहीं कर सकता ये बात कही गई है तीसरा ये कहा गया है कि जो इस्वर ने जो दंड विधान बनाया है उसमें उसके अनुसार राजा को भी चलना है और प्रजा को भी चलना है तीसरा वो एक राजा के लिए एक अच्छी एजुकेशन की बात करता है कि जो वो सिक्षा दिक्षा लेने के बाद वो ऐसा नहीं कर सकता है वो खुद उस दोरान धर्म सास्त्रों का ध्यन करेगा समाज को समझेगा तो उसके फैसले हैं वो व्यापकित में ही होंगे तीसरा एक और बात जो कही गई है जो राजा पर अंकुस के लिए कि राजा जो फैसला है वो अकेला नहीं लेता है बलकि उसके साथ एक मंतری परिस्द होगी अलग अलग मंतری होंगे राजा उन से विचार वे मर्ज करेगा और उसके बाद अपना निर्णे देगा तो इस तरह से मनू मानते हैं कि जो राजा है वो निरंकुस नहीं हो पाएगा क्योंकि उस पर कई तरह के जो प्रतिबंद या अंकुस रहेंगे लेकिन सवाल फिर यही उठता है कि राजा अगर मन मानी कर जाए तब क्या हो पाए है वो दिव्यान सोने के बाद भी वो गलती कर जाए तो फिर जनता के पास ऐसा क्या उपाए है कि वो राजा को बदल दे तो वहां मनू मोन हो जाते हैं कुल मिलाके वो कहते हैं कि अगर राजा गलत है तो वो नरका भागी होगा इस वर उसे दंडित करेगा अब वो क्या जाने कि कोई दंडित होता भी है और नहीं होता है उपर जाके क्या होगा नेकिन नीचे तो वो तबाही मचाके चला जाए तो फिर उपर उसके साथ क्या होता है उससे फिर क्या फाइदा और या होता भी है नहीं होता है ये किसने देखा है तो यहां से फिर जैसे ऐसा लगता है कि मनु ने राजा को निरंकुस बना दिया है हकिकत में राजा पर अंकुस तभी लगेगा जब राजा की मनमानी को रोकने के लिए यथार्थ में जो सकती है वो जंता को दीजाए कि जंता अपने निरंकुस राजा को हटा सके तब तो यह माना जाएगा कि वो सीमित राजतंत्र के पक्सधर है या एक ऐसे राजतंत्र को सपोर्ट करना चाहते हैं जो जनता के प्रति उत्तरदाई हो तो मनों ने जितने भी उत्तरदाई तुत्ताय किये हैं या राजा पर जितने भी उन्होंने अंकुस बताए हैं वो अंकूस अपने आप में एक सतही है या आध्यात्मिक है या आभासी दुनिया के है मंत्री परिस्द की सला तो ले लेकिन नहीं माने तो मंत्री परिस्द के पास ऐसा तो कोई अधिकार नहीं है कि वो राजा को अंकुस में ले या सिकंजा कस दे उस पर या उसको हटा दे या उसे अपना निर्णे मानने के लिए बाध्यकारी कर दे तो ये सब अच्छी बाते हैं कि राजा में देवताओं का अनसे राजा की एजुकेशन बहतर है राजा के सामने दंड विधान है नहीं राजा मंत्री परिशत से सला लेता है लेकिन इन सब के बावजूद भी राजा मनमानी पर उतर आए तब क्या उपाए है उसका उपाए मनु कहता है कि उसे नरक में जाएगा वहाँ इस वर उसे दंड देगा अब आम जनता क्या जाने कि उसको दंड मिला कि नहीं मिला कब मिलेगा कब वो नरक में जाएगा लेकिन यहां तो वो एक दोर को ही मुस्किल में डाल दे तो यह सब बाते हैं यह मनु के राज्य सम्बंदी बाते हैं अगले वीडियो में हम मनु के ही चिंतन की किसी दूसरे पहलू पर बात करेंगे राज्यनितिक पक्स में ही धन्यवाई